हिमाचल प्रदेश की राजनीति में एक ईमानदार और असाधारण छवि वाले नेता दिवंगत डॉक्टर प्रेम सिंह आज अपनी प्रतिमा के रूप में लौटे हैं। तेईस सितंबर को उनके जन्मदिन और पुण्यतिथि के अवसर पर हिमाचल प्रदेश के उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री ने उनकी प्रतिमा का अनावरण किया। डॉक्टर प्रेम सिंह एक ऐसा नाम जो सादगी, निष्ठा और जनसेवा का पर्याय रहा। श्री Renukaji विधानसभा क्षेत्र से छह बार विधायक बने, मगर उनकी ईमानदारी पर कभी कोई सवाल नहीं उठा सका। प्रेम सिंह जी का जीवन हर किसी के लिए प्रेरणा स्रोत है। उन्होंने कभी जनसेवा से पीछे मुड़कर नहीं देखा। आज भी उनकी यादें सभी के दिलों में जिंदा हैं। डॉक्टर प्रेम सिंह का जन्म तेईस सितंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को सिरमौर के एक कृषि परिवार में हुआ था। कोली समुदाय से ताल्लुक रखने वाले इस नेता ने राजनीति में प्रवेश किया और जल्द ही क्षेत्रीय विकास के प्रतीक बन गए। उनकी पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि के साथ साथ रक्तदान शिविर का आयोजन भी किया गया। यह दिखाता है कि डॉक्टर प्रेम सिंह के सामाजिक कार्य आज भी लोगों के दिलों में जीवित हैं। शायद हिमाचल प्रदेश के निर्माता डॉक्टर वाई एस परमार के बाद दिवंगत डॉक्टर प्रेम सिंह दूसरे राजनेता हैं जिनकी मरणोपरांत प्रतिमा स्थापित की गई है। वह न केवल एक जननेता थे, बल्कि उन्होंने अपने जीवन में हर कदम पर ईमानदारी और निष्ठा से काम किया। चाहे कोई पद मिला हो या न मिला हो, उन्होंने अपने मार्गदर्शक वीरभद्र सिंह का साथ कभी नहीं छोड़ा। उनके निधन के बाद उनके बेटे विनय कुमार ने उनकी राजनीतिक विरासत को संभाला और वर्तमान में वे हिमाचल प्रदेश विधानसभा के उपाध्यक्ष के रूप में सेवा दे रहे हैं। आज इस प्रतिमा के अनावरण के साथ हजारों लोगों की भीड़ ने यह साबित कर दिया कि डॉक्टर प्रेम सिंह आज भी उनके दिलों में जीवित हैं। तेईस सितंबर दो हज़ार ग्यारह को जिस दिन वे तिरसठ साल के हुए, उसी दिन उन्होंने इस संसार को भी अलविदा कहा। लेकिन उनकी यादें, उनके कार्य और उनकी ईमानदारी आज भी हर दिल में अमर हैं।
ये देखिए, डॉक्टर प्रेम सिंह छः दफ़ा उन्होंने इस कॉन्स्टिट्यूंसी को रिप्रेजेंट किया और एक बहुत ही सरल स्वभाव का व्यक्तित्व था उनका, और इसी वजह से वो तीस साल तक इस कॉन्स्टिट्यूंसी के लोगों के दिलों पे राज करते रहे। और आज उनकी प्रतिमा का अनावरण हुआ है, प्रतिमा स्थापित हुई है और इसके अलावा जो है यहाँ पे उनके स्मारक की स्थापना हो रही है और ये जो प्लेग्राउंड है इसका नामकरण भी उनके यादगार में किया गया है। तो आज हम उनको याद करते हैं, उनके बेटे भी उनके पद चिन्हों पे चलते हुए इलाके की सेवा कर रहे हैं और तीन दफ़ा MLA हो गए हैं और deputyspeaker हैं himachalpradesh विधानसभा में।